असल में वही उची उडान रखते हैं जो दिल में होसला सीने में जान रखते हैं दसल ये शब्द और फुरी लाइने सठीक पैकती हैं शबीना पर जिन्होंने आपको बता दें कि तमाम जो ऐसे हालात थे जहां पर कुछ बात बनती नजर नहीं आ रही थी असल बात नब बनने के पीछे की वज़े ये थी कि बचपन में उनके तेज बुखार आया उस बुखार ने उनके जो पैर थे वो पूरी तरीके से उनको चलने फिलने में असमर्थ कर दिया और आखों की रोशनी भी हमेशा के लिए चली गई लेकिन उनोंने होसला नहीं हारा उनकी चाती की वो बड़ी सिंगर बने और तमाम इस्टेजों पर जाए और उनका वो होसला और उनकी उड़ान वो पूरी भी हुई उसके लिए मुख्यमंत्री योगी अदितनात ने उने एवाग भी दिया इसके साथ में उनकी सरहाना भी की इसके साथ में वो तमाम जो आएसे अबसर पे जो प्रदेश इस्तर और आश्टी सर पे उने पुरुषकर्त भी किया गया इस समय जो सबीना अलगातार रियाज कहती है गुल्षन भारती से चलेने के बाद में अब उनकी इच्छा है कि पधान मंत्री नरिंद्र मोदी से मिले फिलाल उनके चर्चाओं में रहने की वज़े है कि राम और भगवान किशन के भजन गाती है और निरंतर उस पर अभ्यास भी करती रहती है वो चाहती हैं कि अपनी तमाम जो चीजे हैं वो लोगों के सामने ले आए और जो तालीम है कि सहरे उन्होंने जो हासली किया है वो लोगों तक भी पहुँचाए शबीना पूरी तरीके से अपनी रियाज के साथ में ही अपनी बात को पुक्ता तरीके से रखती है आईए ज गीद भजन वहां से प्रसारित भी हुए All India Radio से और जो All India Radio के concert होते हैं उसमें भी हमने गाया है और 2012 से हमने professionally stage पर गाना स्टार्ट किया हमने लखनों में सभी मन्चों पर गाया है और समय समय पर अनेकों वरिष्ट अधिकारियों दुआरा हमें सम्मानित किया गया है इसके बाद कि दिल्ली की क्या यातरा रही कहा पहुंची राजपदी पहुंची आपने अपना दुशी किस तरीके से याद करते हैं दिल्ली से पहले का तो यह है कि लखनों से बाहर पहली बार हम गए तो इसका श्रे जया श्रीवस्तो जी को जाता है मैडम जया श्रीवस्तो वो हमें सबसे पहले लखनों से बाहर ले गई हर्दोई क्योंकि इससे पहले मेरा सपना ही था तो यह किसी और ने ने किया उन्हों ने किया पूरा मेरा सपना तो सबसे पहले में लखनों से बाहर हर्दोई गाया कानपुर और या राइबरेरी और इलावाद में गाया कुंब में उसके बाद हमने आग्रा में गाया ताज महत्सव में आयोधिया में गाया जो राम जी का वीवा होता है और इसका ब्रिंदवन में गाया दो बार ताज महत्सव दो बार आयोधिया में गाया और उससे पहले हमें राम नायक जी जो पहले राज जी पाल थे 2018 में हमें 24 फैवरी 2018 में उन्होंने सम्मानित किया और 2018 में ही 3 दिसंबर को उन्होंने मुझे राज इस तरही पुरस कर दिया और 2019 में हमारा सेलेक्शन हुआ नेशनल एवाट के लिए तो हमें दिल्ली बुलाया रामनात कोविन जी ने तो हमें वेंक के लिए नेशनल एवाट मिला और उसी शाम 3 दिसंबर को जब एवाट मिला था मुझे मौरणिंग में 11 जे और उसी शाम हमें अफसर मिला राष्ट पती भवन में रामनात कोविन जी के साथ चाह पिने का शुब अफसर वे मेरी लाइब का सबसे सुनेरा अफसर है सबसे मैं बहुत अच्छा एक कल्पना भी नी कही थी मैंने कि मैं राष्ट पती भवन में जाओंगी यह है जन्नी जन्नी के लीच में बातचीत हुई जब मेरी शंगर्ष के दिन थे तो उस समय हमारे बहुत दिक्कत है थी हमारे पास वीललशयर भी नहीं थी और आही हम लोग वह इतना पैसा था कि वीललशयर ले सके तो हमारे पापा चाहे ओडिशन जब हम देनी जाते थे जितना दूर होता था जदिसका रूम जहापे ओडिशन लेते थे तो वो हमें अपनी बाहों में लेकर इतनी दूर चल के जाते थे और जब मंच पे में जाती थी तो सीड़ियां भी किसी-किसी मंच की बहुत होती थी उस पर भी वो लेकर जाते थे लेकि मेरे पिता जी ने कभी ये नहीं कहा कि आज हम नहीं जाएंगे और इतना खुशे होते थे वो मुझे गाते वे देखकर उन्होंने मुझसे कहा बिटिया तुम कभी चिंता मत करना कि तुम कैसे जाओगी तुम्हारी जहां तक जाने की इच्छा होगी हम तुम्हें लेकर चलेंगे मेरे पिता जी का बहुत श्यंगर से मेरे लिए क्या अब क्या लग रहाएंगी क्या इच्छा है अचाल कि अअभू है, एक ठातां मंत्री edo पर मिल चुकी हूँ, योगी जी से और सबी लोग से मिल चुकी हूँ, मेरा सपना है कि मैं अपने प्रदान मंत्री जी, नरेन मौदी जी से मिलना चाहती हूँ क्योंकि मैं उनके कारयों से इतना प्रभावित हूँ जैसे आप हैं इससे पहले जादा कुछ याद नहीं है पर वो प्रधान मंत्री बने तो भारत देश की तस्बीर जैसे कि आज बदली यह इससे पहले बहुत कुछ जो अभी हुआ है उनके समय में वो पहले नहीं हुआ था सबसे बढ़ा को ही इस ने थे उसीने दिगा आप में कोंको आपना सब्सक्राइब, में तो यश्यों दनाना कांते तो music के एलाबा कि यसी कि मैं परिया वरंट पे भी करती रहति हूँ क्योंकि मैं विश्या पार्क नी अप्ना एक एक ऑन्ओ ट्री लगाया है और मैं अभी इस बार जो मेरा जनम देना आएका तो मैं वही मना होंगी पहले था सपना जो मैं छोटी थी भजन वालीवूट की तरफ जाने का लेकिन अब कुछ समय से मेरा वालीवूट से मन हड़ गया है क्योंकि मुझे लगता है मैं यह नहीं कहा रही हूँ कि अच्छा काम नहीं हो रहा बहुत अच्छा काम हो रहा है लेकिन जो रुची मेरी पहले थी वो रुची मेरी आज नहीं है कियोंकि यह लोगों का अब वह इस्टाइल नहीं रहा है तो मैंने सना मुझे बजन ही गाना है आगे भी बजन में ही अपना केरियर बना हुए मैं एक शीब जीका बजन जना लो मैं ताशिब की पुजारन बनूँगी मैं ताशिब की पुजारन बनूँगी अपने भोला की जोगन बनूँगी अपने भोला की जोगन बनूँगी ओ मैं ताशिब की पुजारन बनूँगी मैं तो पहनूँगी जोगन का चोला मैं तो पहनूँगी जोगन का चोला वो है पारस महादिव भोला मैं तो पहनूंगी जोगन का चोला वो है पारस महादेव भोला चरन छूकर मैं कुंदन बनूंगी अपने भोला की जोगन बनूंगी अपने भोला की जोगन बनूंगी हो मैं तो शिवी की पुचारन बनूंगी